हेलो स्टूडेंट, आज मैं कक्षा दसवीं हिंदी की पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग दो के दूसरे पद्य पाठ ला राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, जो कि तुलसीदास द्वारा रचित है, लेकर उपस्थित हुई हूँ। तो बच्चों, चलिए सबसे पहले हम तुलसीदास जी का, गोस्वामी तुलसीदास जी का जीवन परिचय देख लेते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी का पूरा नाम गोस्वामी तुलसीदास था। इनका जन्म सन 1532 ईस्वी में, संवत पंद्रह ईस्वी में हुआ था, राजापुर, उत्तर प्रदेश में। इनकी मृत्यु सन 1623 संवत 1680 काशी में हुई थी। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे, माता का नाम हुलसी तथा पत्नी का नाम रत्नावली था। इनका कार्य क्षेत्र, ये बच्चों एक कवि थे, एक समाज सुधारक के रूप में जाने जाते हैं। इनकी कर्मभूमि बनारस थी, वाराणसी थी और इनके गुरु का नाम बच्चों याद रखिएगा आचार्य रामानंद था। इनका धर्म हिंदू धर्म था और ये बच्चों भक्ति काल के सबसे प्रमुख कवि माने जाते हैं। इनकी विधा कविता, दोहा और चौपाई है। बच्चों आपको बता दूँ कि राम लक्ष्मण parashuram sanvad भी दोहा चौपाई छंद में लिखा गया है। इनका विषय सगुण भक्ति है, ईश्वर की साकार भक्ति को इन्होंने स्थान दिया है। भाषा की बात की जाए तो संस्कृत, अवधी और हिंदी भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है। बच्चों मैं आपको बता दूँ कि रामचरितमानस, हमारा ये जो टॉपिक है राम लक्ष्मण parashuram sanvad, ये रामचरितमानस के बालकांड से उद्धृत है। बच्चों ये प्रश्न पूछा जाता है कि राम लक्ष्मण parashuram sanvad किस कांड से उद्धृत है, तो याद रखिएगा बालकांड से उद्धृत है। और आपको बता दूँ कि रामचरितमानस में सात कांड हैं, उन सात कांडों में एक कांड बालकांड है और उसी बालकांड से राम लक्ष्मण parashuram sanvad हमारी किताब में उद्धृत किया गया है। इनकी रचनाएँ देख लेते हैं। रामचरितमानस, दोहावली, कवितावली, गीतावली, विनय पत्रिका, हनुमान चालीसा इत्यादि। तो चलिए बच्चों, हम पहले पद की शुरुआत से पहले आपको एक समरी, एक सारांश डिस्कस कर लेते हैं आपसे। बच्चों मैंने आपको बताया कि रामचरितमानस किसके द्वारा रचित है? तुलसीदास के द्वारा रचित है। और बता दूँ कि रामचरितमानस में कितने कांड हैं? सात कांड हैं। उसी में से एक कांड है बाल कांड। उसी बाल कांड से हमारा यह टॉपिक राम लक्ष्मण parashuram sanvad लिया गया है।
अब इसके प्रसंग की बात कर लेते हैं बच्चों कि राम लक्ष्मण परशुराम संवाद जो है एक मनोरम प्रसंग है। सीता स्वयंवर, आपको पता है बच्चों, सीता जी राजा जनक की पुत्री थी और राजा जनक ने अपनी पुत्री का विवाह करने के लिए स्वयंवर रख, रख, रखा था और उन्होंने ये शर्त रखी थी कि जो व्यक्ति इस शिव के धनुष को उठा लेगा उसी से मैं सीता का विवाह कर दूंगा। उस स्वयंवर में विश्वामित्र अपने दो शिष्यों राम और लक्ष्मण को लेकर उपस्थित होते हैं और राम के छूने मात्र से ही वो धनुष टूट जाता है। शिव के अनन्य भक्त परशुराम को जब ये बात पता चलती है तो वो उस सभा में उपस्थित हो जाते हैं और ये चेतावनी देते हैं कि जिस व्यक्ति ने भी शिव के धनुष को तोड़ा है वह इस समाज से अलग होकर खड़ा हो जाए, अन्यथा मैं यहाँ उपस्थित सभी राजाओं का वध कर दूंगा। तो बच्चों, इस पूरे संवाद में राम, लक्ष्मण और परशुराम का कन्वर्सेशन है। किस बात को लेकर? धनुष टूटने की बात को लेकर। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं पहले पद से। नाथ शंभुधनु भंज निहारा, हो इह के एक दास तुम्हारा। जब परशुराम जी प्रवेश करते हैं तो रामचंद्र जी मुनि परशुराम से कहते हैं, नाथ, हे नाथ, शंभु धनु यानी शिव का धनुष, भंज निहारा अर्थात तोड़ने वाला, हो इह केव एक दास तुम्हारा। हे प्रभु, शिव के धनुष को तोड़ने वाला कोई आपका दास ही हो, होगा। आये सुकाह कही किन मोही। हे मुनि, आपकी क्या आज्ञा है, आप मुझसे कहते क्यों नहीं। जब रामचंद्र जी ने ऐसा बोला तो सुन रिसाई बोले मुनि कोही। उसको उन, उनके वचनों को सुनकर रिसाई यानी क्रोधपूर्वक बोले मुनि परशुराम जी कोही यानी क्रोधपूर्वक। क्या बोले? सेवक जो सो जो करे सेवकाई, सेवक तो वह होता है जो सेवा का काम करे। अरि करनी, अरि माने होता है बच्चों शत्रु, तो जो शत्रुता का काम करे उसके साथ तो लड़ाई ही करनी पड़ती है। लड़ाई यानी लड़ाई, झगड़ा करना पड़ता है। सुनो राम जय शिव धनु तोरा, सहस बाहु समसो रिपु मोरा। सुनो राम, जय माने जिसने शिव धनु शिव के धनुष को तोड़ा है, वो सहस्त्र बाहु, बच्चों बता दूं, सहस्त्र बाहु एक राक्षस था जिसका संहार परशुराम जी ने किया था, जिसका वध परशुराम जी ने किया था। तो कह रहे हैं कि हे राम, जिसने भी शिव के धनुष को तोड़ा है वह व्यक्ति सहस्त्र बाहु राक्षस के समान रिपु मोरा, रिपु यानी शत्रु है मेरा। सो बिलगाओ बिहाई समाजा, उससे मैं कहता हूँ कि ये इस राजाओं के समाज से बिलगाओ माने अलग होकर खड़ा हो जाए, न तो मारे चाहिए सब राजा, नहीं तो यहाँ उपस्थित सभी राजाओं को मैं मार दूंगा।
सुनि मुनि सुनि मुनि वचन लखन मुस्काने, बोले परशुधरहि अवमाने। अब मुनि के वचन सुनकर लक्ष्मण मुस्कुराने लगे और फरसा धारण किए परशुराम जी से अपमान पूर्वक शब्द कहने लगे। अपमान, अपमाने बच्चों अपमान पूर्वक शब्द कहने लगे। बहु धनु ही तोरी लड़काई, कभू न असिरिस कीन्ही गोसाई। हे गोसाई, हे गोस्वामी, हमने तो बहु धनु ही बहुत से धनुषों को तोड़ा है। लड़काई यानी बचपन में हमने बहुत से धनुषों को तोड़ा है। कभू न असरिस कीन्ही गोसाई, तब तो असी मने इस प्रकार रिस मने क्रोध न कीन्ही, आपने तब इस प्रकार क्रोध कभी नहीं किया। यही धनु पर ममता के ही हेतु, हे आचार्य, हे गोसाई, आपकी इसी धनुष पर इतनी ममता किस लिए है? फिर सुनि रिसाई कह भृगुकुल केतु, यह सुनते ही भृगुवंश के केतु यानी पताका के समान परशुराम जी अत्यंत कुपित, रिसाई यानी क्रोध में, कुपित वाणी में बोले, रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार। हे राजा के पुत्र, नृप बालक यानी राजा के पुत्र, नृप माने राजा, काल बस यानी तू काल के वश में होने के कारण बोलत तो ही न संभार, संभल कर नहीं बोल रहा। धनु ही सम त्रिपुरारी धनु, इस सब धनुष को जिसे तू छोटी सी धनु ही के समान बता रहा है, इसकी महिमा के बारे में सारा संसार भली भांति जानता है। कहने का आशय ये है कि वो कहना चाहते हैं कि ये त्रिपुरारी, त्रिपुरारी यहाँ शिव के लिए प्रयुक्त हुआ है बच्चों, कि ये शिव का, लॉर्ड शिवा का धनुष है, इसकी तुलना तुम छोटे मोटे धनुषों से नहीं कर सकते, इसकी महिमा विदित सकल संसार, संपूर्ण संसार जानता है। दूसरा पद देखते हैं बच्चों, लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। अब लक्ष्मण ने हंसते हुए कहा परशुराम से, हे देव, हमारे लिए तो सब सुनो देव सब धनुष समाना, हम हमारे लिए तो सभी धनुष एक समान है। का क्षति, क्या हानि हो गई, लाभ माने क्या लाभ हो गया, जून धनु तोरे, इस धनुष के टूटने से किसी को क्या लाभ और क्या हानि। देखा राम नयन के भोरे, जब लक्ष्मण ने इस प्रकार बोला तो राम ने उनको नयन के भोरे यानी तिरछी नज़रों से देखा कि तू आचार्य से, परशुराम से तू वाद विवाद मत कर, क्योंकि वो एक क्रोधित मुनि हैं। छुअत टूट रघुपति न दोसु, मुनि पुनि मुनि बिनु काज करें कतरोसु। अब वो कहते हैं, लक्ष्मण जी कहते हैं कि छुअत टूट रघुपति न दोसु, जैसे ही रामचंद्र जी ने इस धनुष को छुआ, वैसे ही यह टूट गया। हे मुनि, बिनु काज, बिना काज के क्यों इतना रोष कर रहे हो, क्यों इतना गुस्सा कर रहे हो? बोले चितई परशु की ओरा, रे सट सुने स्वभाव न मोरा। अब परशुराम जी अपने चितई मने देख कर, फरसे की ओर देख कर कह रहे हैं कि रे सट, हे दुष्ट, तूने मेरे स्वभाव के बारे में नहीं सुना है, तू मेरा स्वभाव नहीं जानता है। बालक बोली बधऊ नहीं तो तो ही, बालक समझकर मैं तुम्हारा वध नहीं कर रहा हूँ, केवल मुनि जड़ जान ही मुँह, क्या तू मुझे मूर्ख मुनि समझ रहा है? बाल ब्रह्मचारी अति क्रोधी। अब वो अपनी विशेषता बता रहे हैं, अपनी क्वालिटीज़ बता रहे हैं कि मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ, मैंने विवाह नहीं किया है। अति को ही यानी अत्यधिक क्रोधित हूँ, क्रोधित हूँ, क्रोधी व्यक्ति हूँ मैं। विश्व विदित, ये विश्व यानी पूरा वर्ल्ड जानता है। क्षत्रिय कुल द्रोही, मैं क्षत्रियों का नाश करने वाला हूँ। भुजबुल भूमि भूप बिनु कीनी, मैंने अपने भुजबल, भुजबल यानी भुजाओं के बल से, भुजाओं की शक्ति से भूमि को, पृथ्वी को, धरती को भूप बिनु राजा के बिना कर दिया। विपुल बार मही देवन दीनी, और क्षत्रिय कुल का नाश तो किया ही, साथ साथ मैं उन्हें ब्राह्मण महिदेवन यानी जो भी मैं राजाओं को मारता था और उनकी जो भूमि होती थी उन्हें मैं किसे महिदेवन यानी ब्राह्मणों को दान कर देता था। विपुलवान मैंने बहुत बार। सहस बाहु भुज छेद निहारा, और सहस्र बाहु जो राक्षस था उसको मैंने अपनी भुजाओं के बल से क्या किया था, छेदन कर दिया था उसका। छेद निहारा यानी छेद छेद उसके कई टुकड़े कर दिया था। परसु विलोक महीप कुमारा, अब वो अपने फरसे को देखकर कह रहे हैं कि इस मेरे फरसे ने सहस्र बाहु जिसके सहस्र भुजाएं थीं उसका भी छेदन कर दिया था, उसका भी संहार कर दिया था। अब वो पुनः लक्ष्मण से कहते हैं परशुराम, मातु पितहि जनि सोच बस करसी महिष किशोर, गर्भन के अर्भक दलन परशु मोर अति घोर। अब वो कहते हैं कि हे राजकुमार, तू मुझसे लड़ाई मोल लेकर अपने माता पिता के लिए सोच और चिंता का कारण मत बन। महिष किशोर मैंने राजा, हे राजा के पुत्र, तू अपने लड़ सोच और अपनी सोच और अपने वाद विवाद के कारण अपने माता पिता के लिए सोच और चिंता का कारण मत बन। परशु मोर अति घोर, मेरा जो फरसा है वो अत्यधिक कठोर है। गर्भन के अर्भक दलन यानी यह तो गर्भ में पल रहे बच्चे को भी मारने की सामर्थ्य रखता है, इसलिए तू मुझसे बेवजह बहस मत कर। आइए दूसरा तीसरा पद देखते हैं हम। बिहस लखन बोले मृदुबानी, अहो मुनीषु महाभटमानी, पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू।
अब परशुराम जी की बात सुनकर लक्ष्मण विनम्र वाणी में बोले, लखन बिहसी मने हंसकर लखन बोले मृदुबाणी मीठी वाणी में बोले, अहो मुनीषु महाभटमानी। हे मुनि, आप तो बहुत बड़े योद्धा हैं। पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू। फिर मुझे अपना फरसा क्यों दिखा रहे हैं? पुनि पुनि यानी बार बार। चहत उड़ावन फूकी पहारू। क्या आप अपनी एक फूंक मारकर पहाड़ को उड़ा देना चाहते हैं? क्या आप अपनी एक फूंक मारकर पहाड़ को उड़ा देना चाहते हैं? यहाँ कुम्हड़ बतिया को नहीं। हे आचार्य, हे देव, यहाँ पर कोई कुम्हड़ा कुम्हड़ा बच्चों यानी पंपकिन का छोटा सा ग्रो अप वेजिटेबल कोई नहीं है जिसे उंगली दिखा देने से वह नष्ट हो जाता है। बच्चों, पंपकिन का जो ग्रो अप वेजिटेबल होता है, जो स्टार्टिंग होता है, तो ऐसा कहा जाता है कि उस पर अगर उंगली दिखा दी जाती है तो वो सड़ जाता है, ख़राब हो जाता है। तो वही लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि यहाँ कोई कुम्हड़े की बत्तियाँ नहीं है कि आप उंगली दिखाओगे तो वो नष्ट हो जाएगा। मैं भी एक महान योद्धा हूँ। देख कुठार सरासन बाना, मैं कुछ कहा सहित अभिमाना। अब वो कहते हैं कि हे मुनि, आपके हाथ में फरसा और कंधे पर धनुष बाण, कुठारू यानी फरसा और सरासन यानी धनुष बाण देखकर मैंने तो देखकर ही मैंने अभिमान पूर्वक कुछ वचन आपसे कहे थे। भृगुसुत समझ जनेऊ बिलोकी। हे भृगुसुत, आप ऋषि भृग के पुत्र हैं और आप गले में आपने गले में जनेऊ धारण कर रखा है। फिर जो कछु कहु सहु रिसरो की, इसी कारण यह सब देखकर ही मैंने क्या कहो कछु जो कछु कहो, आपने जो कुछ भी कहा उसे सहु, उसे मैंने सह लिया और रिस रोकी, अपने क्रोध को मैंने नियंत्रित कर लिया। रिस यानी क्रोध। फिर वो कहते हैं, सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इन पर न सुराई। हे आचार्य, हमारे कुल में, हमारे कुल की यह मर्यादा है कि सुर यानी देवता, महिसुर यानी ब्राह्मण, हरिजन हरि के जन यानी उनके भक्त और गाय पर हम कभी प्रहार नहीं करते। परशुराम एक क्या है? ब्राह्मण हैं। तो इसीलिए कह रहे हैं कि हमारे कुल में देव, देवता, ब्राह्मण, हरि के जन अर्थात भक्त और गाय पर आक्रमण, प्रहार नहीं किया जाता है। बधे पापू, यदि हम इनको मारें तो हमें पाप लगता है और अब कीर्ति हारे, और यदि हम इनसे हार जाएं तो हमें अपकीर्ति होती है, अपयश होता है, हमारा, हमारी रिस्पेक्ट नहीं रह जाती। मारता हूँ पाप परी, पर, पाप परी तुम्हारे, इसलिए आप मुझे मारेंगे भी तो भी मैं आपके पा अर्थात पैरों को पकड़ूंगा, चरण स्पर्श करूंगा आपके। कोटि कुलिश सम वचन तुम्हारा, व्यर्थ धरऊं धनु बान कुठारा। अब लक्ष्मण जी कहते हैं कि कोटि कुलिश यानी करोड़ों कठोर वज्र के समान आपके वचन हैं। आपने तो व्यर्थ ही धनुष बाण और सरासन धारण कर रखा है। आपके वचन मात्र से ही इतने कठोर वचन हैं कि किसी का नाश हो जाए। आपने तो व्यर्थ में ही धनुष बाण और सरासन धारण कर रखा है। जो बिलो की अनुचित कहूँ, क्षमऊ महामुनि धीर, सुनि सरोष भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर। अब लक्ष्मण जी कहते हैं, हे महामुनि, यदि आपके फरसे और धनुष बाण को देखकर, बिलोक यानी देखकर अनुचित कहूँ, मैंने कुछ अनुचित कहा हो, क्षमहु महामुनि धीर, तो आप अपने धैर्य से मुझे क्षमा कर देना। हे महामुनि, मुझे क्षमा कर देना। सुनि सरोष भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर। अब लक्ष्मण जी की बातें सुनकर, उनकी व्यंग्योक्तियाँ सुनकर भृगुवंश के मणि स्वरूप परशुराम जी ने सरोष यानी क्रोधपूर्वक बहुत ही गिरा गंभीर गंभीर वाणी में बोला। अब क्या बोला बच्चों, नेक्स्ट पैराग्राफ में देखते हैं। कौशिक सुनहु मंद यह बालुक बालकु, कुटिल कालवश निज कुल घालकु। हे लक्ष्मण, लक्ष्मण को अवमानना करते हुए देखकर परशुराम जी अब किससे बोल रहे हैं बच्चों? विश्वामित्र से बोल रहे हैं। आपको मैंने बताया था कि राम और लक्ष्मण के गुरु का नाम विश्वामित्र था। यहाँ कौशिक किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? विश्वामित्र के लिए। अब वो विश्वामित्र, परशुराम जी विश्वामित्र को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि कौशिक सुनहु मंद यह बालकु, हे कौशिक, हे विश्वामित्र सुनो, यह लक्ष्मण जो है मंद यह बालकु, यह मंद बुद्धि है, कुटिल कुटिल स्वभाव का है और काल बस, काल के वश में आकर निज माने अपने ही कुल का नाश करने वाला है, निज कुल घालक अपने ही कुल का नाश करने वाला है। भानुवंश राकेश कलंकु, यह कहा जाता है कि रामचंद्र जी का वंश जो था वो भानु यानी होता है सूर्यवंश के नाम से जाना जाता था। तो वो कह रहे हैं कि यह अपने सूर्यवंश रूपी, सूर्यवंश भानुवंश यानी सूर्यवंश रूपी राकेश, अर्थात राकेश पर्यायवाची बच्चों चंद्रमा का, तो सूर्यवंश रूपी चंद्रमा पर कलंकु यानी कलंक के समान है। यह लक्ष्मण सूर्यवंश रूपी चंद्रमा में कलंक के समान है। यह निपट निरंकुश अबुध असंकु, निपट यानी अत्यधिक पूर्ण रूप से क्या है, निरंकुश मनमानी करने वाला, उद्दंड, अबुध, अबुध यानी नासमझ, मूर्ख, और असंकु यानी शंका रहित निडर है।
काल कवल हुई छन छन माही, कहूँ पुकारी खोर मोहि नाही। अब वो कहते हैं कि यह अभी एक क्षण में ही मेरे फरसे के काल का ग्रास बन जाएगा, यानी अभी एक क्षण में ही मैं इसका वध कर दूँगा। फिर कहूँ पुकारी, मैं कह रहा हूँ पुकार के, खोरी माने होता है बच्चों दोष देना, खोरी मोहि नाही। हे विश्वामित्र, ये मुझसे इतना वाद विवाद कर रहा है, व्यंग्यपूर्ण उक्तियाँ कह रहा है, अभी मुझे क्रोध आ गया तो एक क्षण में ही ये काल का ग्रास बन जाएगा, मैं इसका वध कर दूँगा, फिर आप मुझे दोष मत देना। तुम हटकहु जो चाहो उबारा। हे विश्वामित्र, मैं अब कहता हूँ कि अगर यदि तुम इसे बचाना चाहते हो, हाँ इसे मना कर कर दो, और यदि तुम इसे उबारना चाहते हो, ये बचाना चाहते हो, कहीं प्रताप बल रोष हमारा, तो उससे कहो मेरे प्रताप यानी शक्ति को, बल यानी बल को, और रोष यानी क्रोध को, मेरे बल, क्रोध और शक्ति से इस लक्ष्मण को अवगत कराओ। लखन कहूँ मुनि सुजस तुम्हारा, तुम्हें अक्षत को बरने पारा। अब लक्ष्मण जी कहते हैं, हे मुनि, आपकी महिमा का वर्णन आपको छोड़कर और कौन कर सकता है? तुम्हें अक्षत को बरने पारा, आपको छोड़कर और कौन कर सकता है आपका वर्णन, आपकी सुयश का वर्णन। अपने मुँह तुम आपनी करनी, बार अनेक भांति बहु बरनी। आप अनेक बार अपनी प्रशंसा स्वयं कर चुके हो, अपने मुँह से ही अपनी प्रशंसा आप अनेक बार कर चुके हो। नहीं संतोष तब पुनि कछु कहु। हे मुनि, यदि अभी भी आपको संतोष नहीं हुआ, सेटिस्फैक्शन नहीं हुआ, तो फिर कुछ मुझे कह लीजिए, जो कुछ कहना चाहते हैं मुझे फिर कुछ कह लीजिए। जन रिस रोक दुसह दुख सहु। आप अपने क्रोध को रोक कर असह्य दुख, असहनीय दुख क्यों सहन कर रहे हैं? हे लक्ष्मण जी कहते हैं कि हे मुनि, यदि आपको अभी भी संतोष ना हुआ हो तो मुझे आप और भी कुछ कह लीजिए, मुझे जो भी बोलना हो वो बोल लीजिए, परंतु अपने क्रोध को रोककर आप असहनीय दुख को सहन मत कीजिए। वीरव्रती तुम क्षीर अछोभा, गारी देत न पावतु शोभा। अब वो कहते हैं कि आप वीरव्रती यानी वीरता का व्रत धारण करने वाले, धीर धैर्यशील, अक्षोभा माने होता है प्रभु बच्चों अक्रोधी मुनि हूँ। अब यहाँ व्यंग कर रहे हैं लक्ष्मण जी कि आप अक्षोभा यानी अक्रोधी मुनि हो और गाली देत न पावत शोभा, आप गाली देते, आपके मुंह से गालियाँ अशोभनीय प्रतीत होती हैं, गाली देना आपको शोभा नहीं देता।
फिर वो कहते हैं, सूर समर करनी करही, कहीं न जना वही आप, विद्यमान रन पाई रिपु कायर कथहि प्रताप। अब वो कहते हैं कि शूर शूर यानी शूरवीर योद्धा जो होते हैं, समर करनी करई, समर यानी युद्ध भूमि में अपने शौर्य का प्रदर्शन करके दिखाते हैं, कहीं न जना वहीं आपू, अपनी प्रशंसा या अपने पराक्रम का बखान नहीं करते, अपने पराक्रम को मुंह से बोलकर नहीं बताते। विद्यमान रन पाए रिपु, युद्ध भूमि में शत्रु को विद्यमान देखकर कायर कतई प्रतापु, कायर व्यक्ति ही अपने प्रताप का बखान किए करते हैं। तात्पर्य यह है कि लक्ष्मण जी कहते हैं कि जो शूरवीर योद्धा होते हैं वो जब युद्ध भूमि में अपने शत्रु को सामने पाते हैं तो वो उनसे अपनी संपूर्ण शक्ति के साथ लड़ते हैं, ना कि खड़े होकर अपने प्रताप का, अपनी शक्ति का मुंह से बखान करते हैं। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको ये चार पद समझ में आए होंगे। इसी के साथ मैं समापन करती हूँ। धन्यवाद।